Hello guys, welcome back to Kids Learning शुपृती चौदरी. Today we will discuss on weekly current affairs from 14th April to 21st April 2023. 14 April से 21 April तक के current affairs को आज हम discuss करेंगे. विश्व हेमोफेलिया दिवस कम मनाया जाता है? 17 April 17 April को World Hemophilia Day मनाया जाता है. हेमोफेलिया से पीडित व्यक्ति को घाव लगने की स्थिती में खून का थक्का नहीं जम पाता है, जिस वज़े से लगातार खून बहा करता है. भारत सरकार ने प्रोजेक्ट लॉंज किया था 1992 में. हाथी बचाओ दिवस कम मनाया जाता है? 16 April Save the Elephant Day वाज सेलिब्रेटेड और 16 एप्रिल उद्देश क्या है? हाथी ओ द्वारा सामना किये जाने, मुद्रों के बारे में जागरुक्ता को बढ़ावा देना. धीन क्या है? एक सत्त कल के लिए हाथीयों के आवास की सुरक्षा. 1992 में भारत सरकार ने प्रोजेक्ट Elephant लॉंज किया था. भारत में हाथीयों की संख्या लगब 23,312,2017 की जनगनना में की गई है. कर्णाटक में हाथीयों की संख्या सबसे अधिक थी उसके बार असम और केरल का स्थान आता है. विश्व लिवर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व लिवर दिवस प्रतेक वर्ष 19 अप्रिल को लिवर स्वास्थ और संबन्दित बिमारियों के बारे में जागुत्ता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है. ये पहली बार 2012 में मनाया गया था. विश्व लिवर दिवस का विशय सतर्क रहे नियमित लिवर चेक अप करें, फैटी लिवर किसी को भी प्रभावित कर सकता है. विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? अठारा अप्रेल 18 अप्रेल World Heritage Day यानि विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है. सांस्कृतिक की सुरक्षा के महल के बारे में जागुत्ता बढ़ाने के लिए 18 अप्रेल को विश्व धरोहर के रूप में मनाया जाता है. विश्व धरोहर का विश्व विरासत परिवर्तनी शिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है. 18 अप्रेल को शिविल सेवा दिवस मनाया जाता है. National Civil Service Day 21 अप्रेल को मनाया जाता है. शिविल सेवा से जुड़े अधिकारियों की सराहना करने के लिए ये दिवस हर साल अप्रेल 21 अप्रेल को मनाया जाता है. थीम विकिसित भारत का उद्देश नागरिको को सशक्त बनाना और अंतिम में तक पहुँचना. किस सहर में पुर्वोत्तर का पहला एम्स स्थापित किया गया है? गोआ हाटी. गोआ हाटी में पीएम मोदी ने 14 अप्रिल 2013 में एम्स का उद्धाटन किया. ये भारत के पुर्वोत्तर में पहला एम्स है. गोआ हाटी में एम्स की आधार शिला पीएम मोदी ने मैं 2017 में की है. महराश्च्र भूशन पुरसकार 2022 किसे प्रदान किया गया है? डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी जी को. केदी ब्रियमंद्री अमिक्सा ने राइगर में डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी को वर्ष 2022 के लिए महराश्च्र भूशन पुरसकार प्रदान किया. इन्होंने एक प्रशिद समाज सुधारत है. हाल में यूवा पोटल किसने लांच किया है? डॉक्टर जितेंद्र सेंग जी ने हाली में यूवा पोटल कि लांच किया है. केंद्र विज्यान और प्रदोगें मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सेंग जी को नई दिल्ली में यूवा पोटल का सुभारम किया. उद्देश सम्भावित यूवा स्टार्टप को जोड़ना और उनकी पहचान करना प्रवासी भारतिय सम्मान पुरुषकार किसे मिला है? राज सुब्रमन्यम राज सुब्रमन्यम जी को प्रवासी भारतिय सम्मान पुरुषकार से समानित किया गया है FedEx के CEO राज सुब्रिमन्यम को प्रवासी भारतिय सम्मान पुरस्कार मिला है भारतिय मूल के व्यक्तियों के लिए भारत का सर्वोच नागरिक सम्मान है पुरस्कार का उद्देश अंतर आश्ट्रिय समुदाय में भारत की छवी को बढ़ाने में भारतिय डाइस पोरा द्वारा किये गए योगदान को पहचानना और सम्मान देना किस राज में बियार अमबेटकर की 125 फूट उची प्रतिमा का अनावारन किया गया है तिलंगना के मुख्य मंत्री के चंद सेखर राव ने हाल ही में हाइदराबाद में बियार अमबेटकर की 125 फूट उची प्रतिमा का अनावारन किया प्रतिमा का अनावारन अमबेटकर की 130 भी जैनती के उपलक्ष में किया गया था ये प्रतिमा हुसेन सागर जील के किनारे पर सची वाला के निकर स्तिध है हाली में साथी पोर्टल और मॉबाईल अब को किसने लाँच किया? नरेंदर सिंग तोमर इन्होंने हाली में साथी पोर्टल और मॉबाईल अब को लाँच किया क्रिशी और किसान कल्यान मंत्री नरेंद सिंग्त उमर ने बीज उत्पादन, गुनवत्ता बीज, पहचान और बीज प्रमानिकरन की चुनोतियों से निपटने के लिए साथी पोटल और मोबाइल एप को लॉंज किया लता दिनानात मंगेशकर पुरुसकार से किसे सम्मानित किया गया? आशा भोसले ये पुरुसकार लता मंगेशकर की याद में मंगेशकर परिवार और ट्रस्ट द्वारा स्थापित किया गया था पहला लता दिनानात मंगेशकर पुरसकार नरेद्र मोदी जी को मिला था दुनिया का सबसे अधिक आबादी देश कौन बन गया है? भारत भारत दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश बन गया है सायुक्त राष्ट जनसंख्या कोर्ष की रिपोर्ट अनुसार भारत दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश है किस देश ने फेंग्विंग तीन उपग्रह लांच किया है चीन चीन ने चांग होंग चारवी राकेट का उपयोग करके फेंग्विं तीन मौसम संबंदी उपग्रह को सफलतापुर्वक लांच किया उद्देश गंभीर मौसम की स्थिती विशेश रूप से भारी वर्षा जो बार और भूस खलन जैसी प्राकृतिक उपदाओं की निग्रानी और जानकारी प्रदान करना है फेमिना मिस इंडिया दो हजार तेइस कौन बनी है? नंदिनी गुपता ताटा, भाई भाई